लोकसभा चुनाव के आख़डी चरंड से पहले होशियारपुर्द में अपना चुनाव अभ्यान समाप्त करने के बाद प्यम मोदी 30 मई को तमल लाडू के कन्याकुमारी पहुचे प्रधानमंत्री ने कन्याकुमारी में प्रसद्ध भग्वती अम्मन मंदर में पहुचकर प्राथना की बात में उन्होंनी प्रसद्ध विवेकानन प्रॉप मेमोरियल का दौरा किया जहां वर ध्यानमंडपम में ध्यान कर नहीं है जैसा कि आप जानते हैं कि आखरी चरण से पहले प्यमोरिय आद्धात्मिक अबकाश पर हैं लेकिन क्या आप ये जानते हैं क्यों ने अपनी आद्धात्मिक अबकाश या एकांध वास के लिए यही जगें ख्यों थेनी दरसल इस जगें से उनका एक पुराना कनेक्शन है जो उनकी इस तस्वीर से भी समझा जा सकता है ये तस्वीर दिसम्बर 1991 में M.N. जोशी के साथ पियो मोदी की एकता यात्रा की है जो समारक से शुरू हुई थी जिसे यूनिटी मार्च भी कहा जाता है दिसम्बर 1991 में इस यात्रा को कन्या कुमारी से शुरू किया गया था और चप्विशनवरी 1992 को ये यात्रा समाप्थ हुई थी एकता यात्रा का नेत्रत्व भाजपा नीता मुर्ली मनुहर जोशी ने किया था जब की तत्कालीन भाजपा कारेकर्दा नरिद मोडी उनके साथ थे ऐसे में ये जगें उनके लिए और भी खास हो जाती है जहां उन्होंने एक कारेकर्दा के रूप में अपनी येत्ता यात्रा की शुर्वात की थी और आज शान्ती और सुकुन की तलाश में थी उसे जगें पहुचे हैं झाल झाल